Hello dear students, how are you? I hope all you are fine. आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए क्वेश्चन के साथ जो कि class 12th mathematics के इंटीग्रेशन, indefinite integral का जो पार्ट है वो है Exercise 7.5 से question number 1। इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि इस टाइप के इंटीग्रेशन को हम लोग किस तरह से सॉल्व करते हैं। बोर्ड में इस टाइप के इंटीग्रेशन आते हैं और इसलिए हम लोग इसको करके देखेंगे इस टाइप के इंटीग्रेशन में क्या करना चाहिए। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे देखना होगा कि न्यूमरेटर में अगर पावर कम है डिनोमिनेटर से, जैसे कि यहाँ पे है डिनोमिनेटर में देख सकते हो एक्स पावर इसका मल्टीप्लाई करें तो ये क्वाड्रेटिक है, पावर हाईएस्ट कितनी है 2 है और यहाँ पे पावर कितनी है 1 है न्यूमरेटर में। तो हम लोग क्या करेंगे इसमें सिंपल इसको जो टर्म है हमारा जिसका इंटीग्रेशन करना है हमको, इसको हम इस टाइप से लिखते हैं। कैसे लिखते हैं, let x upon x plus 1 into x plus 2 equals to a upon x plus 1 plus b upon x plus 2। इस तरह से इसको हम लोग लिखते हैं। अब क्या कराते हैं, दोनों साइड में x plus 1 into x plus 2 से मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ तो क्रॉस हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे हमको मिलेगा x इक्वल्स टू, इधर जब मल्टीप्लाई कराएंगे x plus 1 into x plus 2 से तो x plus 1 cancel out हो जाएगा, हमको मिलेगा x सॉरी a और ब्रैकेट में x प्लस 2 प्लस यहाँ b के साथ क्या मिलेगा, x प्लस 2 कैंसिल हो जाएगा तो हमें मिलेगा x प्लस 1। अब हम क्या करेंगे, कोफिशिएंट्स ऑफ x और इंडिपेंडेंट टर्म्स यानी कि कांस्टेंट टर्म्स का कंपैरिजन कराएंगे दोनों साइड में, तो हमें क्या मिलेगा यहाँ से देखो, यहाँ पे लिख लेंगे equating the coefficients of x and constant term ठीक है, तो देखो x का कोएफिशिएंट यहाँ पे a है प्लस यहाँ पे x का कोएफिशिएंट b आएगा इक्वल्स टू इस साइड में कोएफिशिएंट x का कितना है, वन है, तो लिख लेंगे हम लोग। अब कांस्टेंट टर्म का कंपैरिजन कराएंगे तो हमको मिलेगा यहाँ पे two a plus b equals to इस साइड में कोएफिशिएंट ज़ीरो है तो ज़ीरो लिख लेंगे हम लोग। यहाँ से हमको मिल सकता है, जैसे यहाँ से हम लोग इसको फाइंड करें ए की वैल्यू तो मिलेगी वन माइनस बी। यहाँ पुट कर सकते हैं हम लोग ट्वाइस ए की जगह one minus b plus b equals to zero, तो यहाँ से मिल जाएगा twice minus twice b plus b equals to zero. तो यहाँ से हमें माइनस टू बी और बी से माइनस बी मिलेगा और टू को अगर उस साइड भेज देंगे तो ज़ीरो में से टू जाएगा माइनस टू। तो यहाँ से ये कैंसिल आउट होके हमें मिलेगा b equals to two. B की वैल्यू आ गई है तो यहाँ से ए की वैल्यू भी आ जाएगी वन माइनस टू, यानी कि ए इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास माइनस वन। ठीक है, अब इनकी वैल्यूज़ को हम लोग कहाँ करेंगे, पुट कर देंगे इस इक्वेशन में। तो यहाँ से हमारा I equals to क्या बनेगा फिर, देखिए I equals to हमें मिल जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ, देखिए इस चीज़ को हमने क्या लिखा था, इस तरह से लिखा था, तो हमारा मिल जाएगा minus one upon x plus one into d x plus two upon x plus two into d x. दो इंटीग्रेशन हमको मिल चुके हैं। यहाँ से क्या हो जाएगा, माइनस इंटीग्रेशन से बाहर ले लेंगे, one upon x plus one into d x plus two constant है, बाहर ले लेंगे, one upon x plus two into d x. तो ये x प्लस वन जो है इसको अगर हम t मान लेते हैं तो हमारा मिलेगा d x equal to d t. So ये t टाइप का हो जाएगा, तो इसका हम लोग पहले से भी कर चुके हैं इनिशियल एक्सरसाइजेज में। तो हमारा मिलेगा माइनस, इसका क्या होता है वन अपॉन एक्स टाइप का, log of mod of x plus one plus इसका क्या हो जाएगा वैसे ही two log of mod of x plus two plus integration constant c. तो देखो क्या हो जाएगा, इसको सिस्टम से अगर हम लोग लिखें तो देखो ये पावर कहाँ चली जाएगी, मॉड एक्स प्लस टू के ऊपर। तो इसको पहले प्लस वाले टर्म को पहले लिख लेते हैं, log of mod of x plus two का होल स्क्वायर माइनस इसको क्या लिखेंगे, log of mod of x plus one plus c. अब हम लोग जानते हैं लॉग की प्रॉपर्टी को, log a minus log b क्या होता है, लॉग ए अपॉन बी, यानी कि x प्लस टू का होल स्क्वायर। अब इसमें मॉड ना भी लगाएं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि स्क्वायर हो चुका है, तो पॉजिटिव वैल्यू ही उसकी मिलनी है, upon mod of x plus one, mod of x plus one plus c. तो ये हमारे इंटीग्रेशन का वैल्यू है। So this is the answer. Thank you. करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में।